नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी को Heera's CookBook में। आज मैं लेकर आई हूँ आलू कतलिया की रेसिपी। आलू कतलिया बनाने की बहुत ही आसान रेसिपी। इस आलू कतलिया को आप रोटी, चावल, पूड़ी, चपाती किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। खाने में बहुत ही टेस्टी होती है, बनाने में सिर्फ पाँच मिनट लगते हैं, कम मेहनत में कम सामान में बनती है। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो आलू कतलिया बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 300 ग्राम आलू को अच्छे से धो करके इस तरह से गोल गोल से काट ली है। थोड़ा सा पतला करके काट लेना है हमें। कटे हुए आलू को रख देते हैं साइड में और एक कढ़ाई को गरम कर लेंगे। गरम कढ़ाई में हम डाल देंगे तेल। तो मैंने यहाँ पे आधा कप तेल यूज़ किया है, सरसों का तेल यूज़ किया है। सरसों का तेल रहेगा तो बेहतर रहेगा, पर आप कोई भी अपने मनपसंद का कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। तो आलू को डाल देंगे और यहाँ पे हम इसको फ्राई कर लेंगे। तो हमें यहाँ पे आलू को अच्छे से चलाते हुए फ्राई कर लेना है। गैस की फ्लेम को हाई टू मीडियम रखी है मैंने। चलाते हुए हमें ध्यान में रखना है कि आलू कट ना जाए स्पैचुला से, और बहुत ही ध्यान में रखते हुए आलू को हमें इस तरह से चलाना है। तो जब आलू इस तरह से थोड़ा सा गोल्डन दिखने लग जाए, गोल्डन ब्राउन, तो हम आलू को निकाल देते हैं। तो आलू करीबन 80 टू 90 परसेंट तक कुक हो भी चुका है। तो सारे आलू को निकालने के बाद ये जो तेल था बहुत ज़्यादा था तो मैंने यहाँ से निकाल दी है और एक टेबलस्पून जितना तेल मैंने रख दी है कढ़ाई में। फिर सेम तेल में हम डालते हैं एक चौथाई चम्मच जीरा, साथ में दो कटा हुआ टमाटर। टमाटर को डाल देंगे और मिला देंगे। टमाटर को मिलाने के बाद हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, साथ में एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर। तो दोस्तों ये जो मसाला है बस इतना ही मसाला हम इसमें यूज़ करने वाले हैं। मसालों को डालने के बाद अच्छे से मिला देंगे। फिर स्वाद के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। फिर आ, छोटा चम्मच से एक चम्मच चिली फ्लेक्स डाल दी है मैंने। इनको डालने के बाद मिला देंगे और दो टेबल स्पून पानी डाल देंगे। पानी को डाल देंगे और पानी को उबलने तक छोड़ देंगे। फिर पानी को उबलने के बाद हम इसमें डाल देते हैं आलू जो हमने फ्राई करके रखे थे। आलू को डाल देंगे और अच्छे से मिला देंगे। आलू को, आलू में जैसे उबल दाना स्टार्ट होता है हम इसको कवर कर देंगे। कवर करके तो कवर कर दिए मैंने। कवर करके हम इसको करीबन चार मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम में पकाएंगे। चार मिनट बाद ये जो आलू है अच्छे से कुक हो गया है और आलू आ, मैंने गैस की फ्लेम को ऑफ कर दी है। आलू कतलिया बनके तैयार है। खाने में बहुत ही टेस्टी है, एक बार ज़रूर से बनाइएगा, एंजॉय कीजिएगा। आप ऑफिस के लिए भी लंच बॉक्स में भी बना सकते हैं और घर पे भी बना सकते हैं। वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। Thank you.